शिवंशिवंशिवंशिवंशिवंश नमश्कर। आप सबका हमारी चैनल श्री मर्धुम रेमेडीस पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जाए कि सपने में यह यह आप किसी मृत्यवक्ति से बात कर रहे हैं, तो यह क्या संकेत देता है जहने लोग में वेक्ति का सपना देखते हैं तो डढ़ जाते हैं तो डढ़ने के आवशक्ता नहीं है इसका अर्थ हम आपको बताने जाए और यह सपना देखने को आपको क्या करना चाहिए यह भी हम आपको बताएंगे बताने से पहले हम आपको बता दें कि आप कोई बीश पीच और प्रड़क्ट शिवागो डाट कॉम या उम्जा डाट कॉम से प्राप्ट कर सकते हैं जैनून ऑथनिटिक लैब सेटिफाइट और साथ मैं भी मंतरत भी है दिया आप चाहें तो आप बच्चों के औरने के बिस मित दवक्ती से बात करने के सप्ने को एक शुब सोपन माना जता है अब इसका अर्थ क्या है है अब को फॉद्य आप बात कर रहे हैं शैन्टि पुर्न तरीके से बात कर रहे हैं तो शुब इसका अर्थ है कि यदि आपका कोई कार्य रुका हुआ हो कोई काम बहुत धीरे-धीरे चल रहा हो वो कंप्रीट नहीं हो पा रहा हो तो अब उस काम में मोशन आएगा वो काम आपका पुर्म होगा उस काम से लेटेट आपके अच्छे दिन शिरू आँगे अब इस अपने में मरित व्यक्ति आपसे कुछ आग्रह भी कर सकता है कि भाई तुम हमारा ये काम करतो तुम हमारा वो काम करतो तो यह था संबभ देखिए अगर वो काम पूरा करने लाइक है लॉजिकल है तो आप उस कार्य को पूरा करने के पूरी कोशिश किजिए कोशी चीजिए जो कि लॉजिकल है तो किया नहीं जा सकता है तो उस वैक्ति के नाम पर आप धानपुर ने करती चीए इससे उनकी आत्मा को शंति प्राप्ट होगी और आपको उनका अशिरवाद प्राप्ट होगा ऐसे भी आप दानपुर ने करेंगे तो उसका फल तो आपको ऐसे ही मिलेगा तो यह है उसका अर्थ यदि आपसे अपने में वित्वैक्ति से बात करते हैं तो और आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें आपने कमेंट दीशे थन्यवाद